नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। आशा करती हूँ आप सभी घर पर होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो दोस्तों, मैं करुणा इस वीडियो में लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ के physical education वाले स्टूडेंट्स के लिए उनके चैप्टर नंबर नाइन मनोविज्ञान और खेल पर आधारित इंपॉर्टेंट नोट्स, शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चंस, डिस्क्रिप्टेड मेथड्स पे जो कि दिया गया पैटर्न है cbsE का सेकेंड टर्म बोर्ड एग्जाम के लिए, और इसके अलावा कुछ अभ्यास प्रश्न। तो सारी चीज़ें आपको मिलेंगी सिर्फ इस एक वीडियो में। बने रहें examachievement के साथ। तो इस चैप्टर पर बेस्ड कुछ जो टॉपिक्स हैं, जो मुख्य बिंदु हैं जो मैंने इस चैप्टर में लिए हैं, वो हैं व्यक्तिगत अर्थ, परिभाषा, प्रकार, लक्षण और प्रकार और पांच लक्षण के सिद्धांत। इसके अतिरिक्त अभिप्रेरण, इसके प्रकार और विधि तकनीक के साथ। तीसरा व्यायाम पालन, जिसके की कारण और लाभ दोनों, और व्यायाम पालन को बढ़ाने की रणनीतियाँ, और लास्ट में आप जानेंगे खेलों में आक्रामकता का अर्थ, अवधारणा और उसके प्रकार। तो शुरू करते हैं 9.1 व्यक्तित्व के साथ। व्यक्तित्व शब्द लैटिन शब्द पर्सोना से लिया गया है, जिसका अर्थ है मुखौटा। अर्थात व्यक्तित्व वह मुखौटा है जिसे लगाकर व्यक्ति अपने वातावरण के संपर्क में आता है। किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व में उसके शारीरिक गुण, मानसिक गुण, सामाजिक गुण, भावनात्मक गुण, रुचियां, व्यवहार, योग्यताएं आदि सभी विशेषताएं शामिल होती हैं, जिनके साथ व्यक्ति अपने वातावरण के संपर्क में आता है। व्यक्ति की बनावट, व्यवहार का ढंग, रुचियां, सामर्थ्य तथा स्तर से व्यक्ति की परिभाषा दी जाती है और ऐसा डेफिनेशन दी है मुन ने। सभी जैविक गुण, विचार, रुझान, स्तर, इच्छाओं तथा अनुभव से अर्जित रुझानों का कुल योग व्यक्तित्व कहलाता है, ऐसा कहते हैं मॉर्टन प्रिंस। आप देख लेते हैं व्यक्तित्व के प्रकार। तो शेल्डन के अनुसार शारीरिक आधार पर व्यक्तित्व के तीन प्रकार होते हैं, एंडोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक और एक्टोमॉर्फिक। और जुंग के द्वारा मनोवैज्ञानिक आधार पर तीन होते हैं, बहिर्मुखी, अंतर्मुखी और उभयमुखी, जिसको एम्बिवर्ट भी बोला जाता है।
व्यक्तित्व का बिग फाइव लक्षण सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार किसी भी व्यक्ति को आंकने के लिए पांच लक्षणों को आंकना चाहिए, अर्थात व्यक्तित्व का आंकलन पांच लक्षणों के आंकलनों के आधार पर होता है। और पांच लक्षण सिद्धांत के अनुसार व्यक्तित्व के लक्षण होते हैं। नंबर एक, स्पष्टता संबंधी लक्षण, कर्तव्यनिष्ठता संबंधी लक्षण, बहिर्मुखता संबंधी लक्षण, सहमतता संबंधी लक्षण और मनोविक्षुब्धता संबंधी लक्षण। तो सबसे पहले स्पष्टता संबंधी लक्षण में आ जाता है आपका व्यवहारिक, कल्पनाशील, रुचि, बौद्धिक जिज्ञासा की चाह, रचनात्मकता और भावना। कर्तव्य निष्ठा में आ जाएगा आपका जीवन की चुनौतियों के साथ सक्षमता, आत्म अनुशासन, कर्तव्य निष्ठा, दूसरों पर निर्भरता, कठोर परिश्रम और महत्वाकांक्षा। बहिर्मुखी संबंधी लक्षण में आएगा आपका ऊर्जा, सकारात्मकता, भावना, स्वीकारात्मकता, मिलनसार, बातूनी, जिंदा दिल, स्नेह और मित्रतापूर्ण। सहमतता संबंधी लक्षण में आएगा आपका सहयोग, व्यवस्थित और उदार। मनोविक्षुब्धता संबंधी लक्षण में आएगा आपका गुस्सा, अवसाद और चिंता। इस पर आपके कुछ एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन हैं, बात कर लेते हैं उनकी। तो व्यक्तित्व शब्द की उत्पत्ति लेटिन भाषा के कौन से शब्द से हुई है, आप सभी को पता है, पर्सोना। सेकंड, वह व्यक्ति जिसका शरीर मोटा होता है कहलाता है एंडोमॉर्फिक। थर्ड, गठीले शरीर वाले व्यक्ति कहलाते हैं मेसोमॉर्फिक। क्वेश्चन नंबर फोर, पतला, लंबा व उदास व्यक्ति जाना जाता है एक्टोमॉर्फिक। एंडोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक और एक्टोमॉर्फिक शारीरिक लक्षण किसने दिए हैं? तो ऑप्शन ए शेल्डन ने। उच्च आत्मविश्वास, सामाजिक दोस्ताना व्यवहार आदि लक्षण किसके होते हैं? ऑप्शन बी बाह्यमुखी। क्वेश्चन नंबर सेवन, अंतर्मुखी, बहिर्मुखी तथा एम्बिवर्ट लक्षण किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? तो ऑप्शन ए जुंग के द्वारा। Question number eight, big five सिद्धांत किस नाम से जाना जाता है? तो five factor module.
क्वेश्चन नंबर नाइन, एंडोमॉर्फिक में एंडो का अर्थ है गोल मटोल शरीर। अब आ जाते हैं आपके लघु उत्तरीय प्रश्न जो कि तीन नंबर में आपसे पूछे जाते हैं। तो प्रश्न नंबर एक है, हर्बर्ट शेल्डन द्वारा दिए गए व्यक्तित्व के वर्गीकरण की विस्तृत व्याख्या कीजिए। तो इसका आंसर होगा, शेल्डन ने शरीर का वर्गीकरण तीन भागों में किया है। वह एक अमेरिकन वैज्ञानिक थे जिसका जन्म 19 नवंबर अठारह सौ अट्ठानवे में हुआ था। उन्होंने व्यक्तित्व को शारीरिक बनावट के आधार पर तीन भागों में बांटा है, जिसमें फर्स्ट है एक्टोमॉर्फी यानी कि सेरिब्रोटोनिया। इनके कंधे संकीर्ण होते हैं, हाथ व पांव पतले होते हैं, मुंह संकीर्ण व छाती समतल होती है। वे पतले होते हैं, ज़्यादा सोचते हैं, चुप रहते हैं, स्वयं के बारे में सोचते हैं, निराशावादी तथा गतिविधियों में कम रुचि रखते हैं। सेकंड है आपका मेसोमेफी, जिसको सोमेटोटोनिया कहा जा सा, कहा जाता है। इनका शरीर गठीला होता है, कंधे चौड़े होते हैं, हाथ व पांव ताकतवर, छाती बड़ी होती है। इनमें मांसपेशियों की संख्या ज़्यादा होती है। वे उत्साही, रोमांचक, आशावादी और प्रतियोगी होते हैं। तीसरा है एंडोमॉर्फ यानी विसरोटोनिया। इनका शरीर गोलमटोल होता है, बड़े कूल्हे होते हैं, कंधे संकीर्ण होती है, वसा ज़्यादा होती है, इनके हाथ पाँव में ज़्यादा वसा पाई जाती है। ये मजाकिया, आराम पसंद और सामाजिक प्रकृति के होते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, जुंग के द्वारा दिए गए व्यक्तित्व के वर्गीकरण का वर्णन कीजिए। तो कार्ल जी जुंग के द्वारा दिए गए व्यक्तित्व का वर्गीकरण निम्न प्रकार है। पहला, अंतर्मुखी। यदि कोई व्यक्ति अपनी आंतरिक सोच, विचार, भावना व प्रतिबिंब के द्वारा ऊर्जावान या प्रेरित होता है, अंतर्मुखी कहलाता है। उसके अंदर कमजोर आत्मविश्वास, उदासीनता, शांत, निराशावादिता व कम सामाजिकता के लक्षण पाए जाते हैं। बहिर्मुखी, इस प्रकार के व्यक्ति अपनी बाहरी दुनिया की चीज़ों व व्यक्तियों से संबंध रखते हैं। वे कर्म में विश्वास रखते हैं। वह सामाजिक व बातचीत या विचार विमर्श वाले होते हैं। उनका आचरण मित्रवत, आत्मविश्वासी, उत्तरदायी व एक जिंदादिल नेता के रूप में होता है। तीसरा, उभयवर्ती। इस प्रकार के व्यक्ति में अंतर्मुखी, बहिर्मुखी दोनों प्रकार के गुण होते हैं। इनके मित्र भी अधिक पाए जाते हैं।
दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यानी कि पाँच नंबर वाले प्रश्न पर आ जाते हैं। तो व्यक्तित्व को परिभाषित कीजिए, व्यक्तित्व के बिग फाइव सिद्धांत के किन्हीं चार लक्षणों को बताइए। तो व्यक्तित्व शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द पर्सोना से हुई है, जिसका अर्थ होता है मास्क या मुखौटा। लेकिन यदि हम विस्तार से इसका अर्थ जानें तो जैविक रूप आकार, मनोवैज्ञानिक रूप सहनशीलता, सामाजिक रूप चरित्र बिग फाइव सिद्धांत के निम्नलिखित लक्षण हैं। तो इस सिद्धांत के अनुसार किस भी व्यक्तित्व को आंकने के लिए पांच बड़े लक्षणों का आकलन करना चाहिए और वो पांच बड़े लक्षण हैं। नंबर एक, स्पष्टता संबंधी लक्षण, कर्तव्यनिष्ठता संबंधी लक्षण, बहिर्मुखी संबंधी लक्षण, सहमतता संबंधी लक्षण और मनोविक्षुब्धता संबंधी लक्षण। स्पष्टता संबंधी लक्षण में आएगा कि व्यक्ति कितना कल्पनाशील है, कितना व्यवहारिक है, विभिन्न विषयों में रुचि रखने वाला है कि नहीं, कितनी बौद्धिक जिज्ञासा रखने वाला है, रचनात्मक कितना है, नए अनुभव का आनंद लेता है या नहीं, नए विषयों को सीखने में कितना योग्य है। और सेकंड, कर्तव्यनिष्ठा संबंधी लक्षण में आएगा आपका कर्तव्यनिष्ठा संबंधी लक्षण दिखाएगा व्यक्ति कितना जीवन की चुनौतियों का सामना करने में सक्षम है, कितना आत्म अनुशासित है, कितना कर्तव्यनिष्ठ है, कितना योजनाबद्ध कार्य करता है, कितना प्रबंधन कला में कुशल है, कितना दूसरों पर निर्भर है, कितना कठोर परिश्रमी है और कितना महत्वाकांक्षी है। तीसरा, बहिर्मुखता में हम देखेंगे कितना सकारात्मक भावना, सॉरी यस, कितनी सकारात्मक भावना रखता है, कितना स्वीकारने की क्षमता रखता है, कितना मिलनसार है, बातें सुनने में निपुण है, जिंदा दिल है, स्नेहपूर्ण व्यवहार रखता है और मित्रतापूर्ण व्यवहार रखता है या नहीं। चौथा, सहमतता संबंधी लक्षण में हम देखेंगे कि वह दूसरों को सहयोग करने वाला है या नहीं, व्यवस्थित रूप से कार्य करने वाला है या नहीं, अथवा मित्रतापूर्ण है अथवा नहीं। पांचवा पॉइंट और लास्ट पॉइंट, मनोविक्षुब्धता संबंधी लक्षण में हम देखेंगे कि वो कितना गुस्सा करता है, कितना ज़्यादा अवसाद में रहता है या अवसाद उस पर नियंत्रण कितना हद तक रख लेता है, कितना ज़्यादा वो चिंतित रहता है और भावनाओं पर नियंत्रण कितना रख सकता है। दोस्तों, इसी के साथ आपके लिए कुछ अभ्यास प्रश्न यहाँ पर दिए गए हैं, जिसके अंदर आप व्यक्तित्व की परिभाषा देंगे, अंतर्मुखी और बहिर्मुखी में अंतर स्पष्ट करेंगे। इसके अतिरिक्त सेकंड क्वेश्चन, खेल में प्रतिभा खोजने हेतु व्यक्तित्व के लक्षण बहुत सहायक होते हैं। खेलों में चयन हेतु शेल्डन के व्यक्तित्व के लक्षण किस प्रकार सहायक।
इसके अतिरिक्त आपका तीसरा प्रश्न है एंडोमॉर्फी व मेसोमॉर्फी में अंतर स्पष्ट कीजिए। चौथा है खेलों में चयन व व्यक्तित्व एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, इस पर चर्चा कीजिए। पांचवा प्रश्न है व्यक्तित्व के बिग फाइव सिद्धांत को समझाइए। तो ये थे आपके अभ्यास प्रश्न पहले टॉपिक पर बेस। और अब आपका दूसरा टॉपिक है प्रेरणा या फिर अभिप्रेरणा। तो प्रेरणा शब्द लेटिन शब्द मुवेवर से लिया गया है, मुवेयर, जिसका अर्थ है चलना, अर्थात अभिप्रेरण की वह स्थिति जिससे व्यक्ति अंदरूनी शक्तियों तथा बाहरी शक्तियों से प्रेरित होकर लक्ष्य की ओर अग्रसर रहता है। यह सर्वसामान्य है कि चमत्कार तभी संभव है जब आप प्रेरित हों। यह और कुछ नहीं, बस उत्तेजित होना, निरंतरता तथा किसी भी क्रिया को क्रम से करना या बनाए रखना है। खेलों में शिक्षक कोच का काम कुछ सिखाना, प्रशिक्षण देना ही नहीं होता, अपितु सीखने के लिए प्रेरित करना भी होता है। इसको एक टेबल से यहाँ पर आपको समझाया गया है, जिसके अंदर आपको प्रकार, तकनीक बताई गई हैं। तो दो प्रकार हैं, आंतरिक अभिप्रेरणा और बाहरी अभिप्रेरणा। आंतरिक अभिप्रेरणा है जैसे श्रेष्ठता सिद्ध करना, सामाजिक सम्मान, मनोरंजन या आत्मसंतुष्टि। और बाहरी अभिप्रेरणा में है पुरस्कार, दंड, दोषारोपण या फिर प्रशंसा। अब तकनीक कौन-कौन सी हैं? तो एक तो प्रतिपुष्टि, मूल्यांकन, अभ्यास की लंबाई, विभिन्नताएं, आधुनिक उपकरण, दर्शक, आसान लक्ष्य, भर्त्सना, छात्रवृत्तियां, इनाम, प्रशंसा, रोमांचक वातावरण, संचार माध्यम, रिकॉर्ड, संयुक्त जिम्मेदारी और क्रम देना। ये हैं तकनीक अभिप्रेरणा की। अब आ जाते हैं अभिप्रेरणा पर आधारित बहुविकल्पीय प्रश्न पर, जिसके अंदर पहला प्रश्न है प्रेरणा शब्द लैटिन भाषा के कौन से शब्द से लिया गया है? तो इसका आंसर होगा मुवेयर। सेकंड है प्रांत प्राकृतिक प्रेरणा किस नाम से जानी जाती है? तो आएगा ऑप्शन ए आंतरिक। यदि किसी एक व्यक्ति आंतरिक व बाह्य प्रभावों से अपने लक्ष्य की ओर बढ़ता है तो उसे क्या कहा जाएगा? तो वो होगा आंतरिक बल। चौथा, पुरस्कार, नकद, सजा, प्रेरणा किस श्रेणी में आएगा? तो बाह्य श्रेणी में आएगा।
तीन अंक वाले लघु उत्तर प्रश्न में पहला है प्रेरणा के प्रकार। तो दो तरह की प्रेरणा है, आपने देखा था आंतरिक प्रेरणा और बाहरी प्रेरणा। आंतरिक प्रेरणा में तो आ जाएगा आपकी संतुष्टि, आत्म का खुल की खुद की खुशी के लिए खेलना, कौशलों पर निपुणता, सामाजिक स्वीकृति, श्रेष्ठता का प्रदर्शन और यही सब। और बाहरी आ जाएगा आपको मतलब क्या अचीव आप करोगे, मतलब आपका इनाम, आपका पुरस्कार, आपकी प्रसिद्धि, आपका धन, आपकी नौकरी, ये सारी चीज़ बाहरी अभिप्रेरणा में आ जाएंगी। दीर्घ उत्तर वाले प्रश्न में आपका प्रश्न है, खेलों में प्रयोग होने वाली प्रेरणा की विभिन्न तकनीकों को सूचीबद्ध कीजिए, किन्हीं चार तकनीकों को विस्तार से बताइए। तो खेलों में प्रयोग होने वाली प्रेरणा की निम्नलिखित तकनीकें हैं। पहला मूल्यांकन, दूसरा विभिन्नता, तीसरा दर्शकों की भूमिका, आलोचना, आधुनिक उपकरण, अभ्यास की लंबाई, आकांक्षा का स्तर, लक्ष्य का निर्धारण, नवीन पाठ्यक्रम, पुरस्कार, दंड, प्रशंसा, सराहना, सामाजिक दबाव, ग्रेडिंग, रिकॉर्ड, सफलता, उपलब्धि, संचार माध्यमों की, की भूमिका। बेटा इसमें से सिर्फ चार आपको लिखने हैं, तो कोई से भी चार आप लिख दीजिए। तो अगर हम बात कर लेते हैं मूल्यांकन की, तो यह माध्यम व्यक्ति को उसकी स्थिति से अवगत करा सकता है और उसे अच्छा करने के लिए प्रेरित कर सकता है। विभिन्नता, व्यक्ति के कार्यक्रम में विभिन्नताएं लाकर रुचिकर बनाकर लक्ष्य की ओर प्रेरित किया जा सकता है। दर्शकों की उपस्थिति में खिलाड़ियों में जोश आ जाता है और वो अपना लक्ष्य प्राप्त करने के लिए प्रेरित हो जाते हैं। भर्त्सना, खिलाड़ियों, खिलाड़ियों के अनुचित प्रदर्शन की भर्त्सना करके भी उसे और अच्छा करने के लिए प्रेरित किया जा सकता है छात्रवृत्ति के माध्यम से। तो दोस्तों इसी तरह से यहाँ पर मैंने सबके बारे में लिखा हुआ है थोड़ा-थोड़ा, आप इस चीज़ को देख लें। इसके बाद इसमें से कोई से भी चार पॉइंट्स आप यहाँ पर लिख सकते हैं जो आपको ज़्यादा इम्पोर्टेंट लगे, आसानी से याद करने वाले लगे। अब आ जाते हैं अभ्यास प्रश्न जो आपको करने हैं, वो है प्रेरणा को परिभाषित करें। पहचान और पुरस्कार एक प्रकार की प्रेरणा है जो कि धावक को खेलों में उत्कृष्टता की ओर बढ़ाती है, चर्चा करें। सेकंड है, प्रत्येक धावक या खिलाड़ी के लिए विभिन्न प्रेरणा तकनीकें विभिन्न प्रेरणा तकनीकें विभिन्न रूप से कार्य करती हैं। खेलों में प्रयोग होने वाली किन्हीं तीन प्रेरणा और तकनीकों का वर्णन करो। क्वेश्चन नंबर तीन है, अंतर्मुखी व बाहरमुखी प्रेरणा को परिभाषित करो। खेलों में प्रयोग होने वाली किन्हीं तीन प्रेरणा तकनीकों की व्याख्या कीजिए। तो दोस्तों थर्ड पॉइंट हमारा है इसमें व्यायाम पालन। अब हम पढ़ेंगे व्यायाम पालन को। व्यायाम पालन से हमारा अभिप्राय व्यायाम करने के लिए एक व्यवस्थित दृष्टिकोण को लंबे समय तक प्रारंभिक अभिग्रहण चरण के उपरांत बनाए रखने से है। व्यायाम पालन किसी व्यक्ति के निरंतर व्यायाम प्रशिक्षण कार्यक्रम में भाग लेने को दर्शाता है।
व्यायाम करने के कारण। व्यायाम करने के अनेक कारण हो सकते हैं। इसमें कोई भी अपने दैनिक कार्यों को कुशलता व सरलता से कर सकता है। यह प्रत्येक व्यक्ति के लिए अलग हो सकते हैं। जैसे मेरे दादाजी का व्यायाम करना मेरे व्यायाम करने से अलग हो सकता है। महिलाओं का कारण पुरुषों से अलग हो सकता है और बच्चों का व्यायाम करना तो बिल्कुल ही अलग हो सकता है। प्रत्येक व्यक्ति के लिए व्यायाम करने के कारण उनकी आवश्यकता व अपेक्षाओं पर निर्भर करते हैं। या तो वो तंदुरुस्त रहने के लिए या फिर रोग और विकारों से दूर रहने के लिए व्यायाम कर सकते हैं। तो व्यायाम के लाभ अथवा व्यायाम की आवश्यकता या व्यायाम करने के क्या कारण हो सकते हैं? तो पहला कारण दिया गया है व्यायाम के शरीर के क्रियात्मक लाभ या फिर आवश्यकता, व्यायाम के मनोवैज्ञानिक लाभ और व्यायाम के स्वास्थ्य संबंधी या पुष्टि संबंधी लाभ। तो जब हम शरीर क्रियात्मक लाभ की बात करेंगे तो ये शरीर की कार्य क्षमता को बढ़ाने के लिए किए जाते हैं, जैसे रक्त परिसंचरण तंत्र, पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, तंत्रिका तंत्र और मांसपेशीय तंत्र के सही से काम करने के लिए या फिर इनको और अच्छे से रखने के लिए, ठीक करने के लिए। मनोवैज्ञानिक लाभ क्या हो सकते हैं? दबाव और चिंता के स्तर में कमी लाने के लिए, अपने बुद्धि के स्तर को बढ़ाने के लिए, स्मरण शक्ति को अच्छा बनाने के लिए, आत्मसम्मान और शारीरिक छवि को उत्तम बनाए रखने के लिए, ध्यान और एकाग्रता को बढ़ाने के लिए। स्वास्थ्य संबंधी और पुष्टि संबंधी में आ जाएगा छोटी बड़ी बीमारियों से बचने के लिए, शारीरिक पुष्टि के विकास के लिए, स्वास्थ्य संबंधी पुष्टि के विकास के लिए, बुढ़ापे की प्रक्रिया को धीमा करने के लिए और अधिक ऊर्जावान बने रहने के लिए। अब आ जाते हैं व्यायाम पर बेस बहुविकल्पीय प्रश्न पर। तो क्षमता कार्यक्रम को निरंतरता से करना क्या कहलाता है? व्यायाम अनुपालन। नियमित व्यायाम कार्यक्रमों की भागीदारी क्या कहलाती है? व्यायाम अनुपालन। तीन अंकों वाले लघु प्रश्नीय प्रश्न में पहला प्रश्न है व्यायाम अनुपालन को स्पष्ट कीजिए, व्यायाम करने के किन्हीं दो कारणों को लिखिए। तो व्यायाम वह शारीरिक क्रिया है जिसके द्वारा शारीरिक क्षमता को बनाए रखने व बढ़ाने में मदद मिलती है तथा संपूर्ण स्वास्थ्य व सुयोग्यता को पाया जाता है। इससे हमारा अभिप्राय व्यायाम के लिए एक व्यवस्थित दृष्टिकोण को लंबे समय तक प्रारंभिक व्यायाम शुरुआत के बाद से लगातार बनाए रखने तक है। व्यायाम करने के क्या कारण हैं? तो सबसे पहला है मनोवैज्ञानिक कारण, आक्रामकता, विक्षिप्त संघर्ष और दक्षता। जैविक और शरीर क्रियात्मक कारण है विजय, संकल्प, अस्तित्व के लिए संघर्ष। तीसरा सामाजिक कारण है सहयोग और प्रतियोगी। आर्थिक कारण है जीविका निर्वहन, निर्वाह हेतु।
दैनिक कार्यों को दक्षतापूर्वक करने हेतु, रोग और विकारों से बचने के लिए, शरीर के सभी अवयव व अंग अंग सुचारू रूप से कार्य करें उसके लिए, समाज या कार्य करने के स्थान के साथ तालमेल बैठाने के लिए, बुढ़ापे के प्रभाव को कम करने के लिए। तो इन सब के बारे में लिखेंगे। सभी अंगों की काम करने की क्षमता बढ़ाना। व्यायाम कार्यक्रमों में भाग लेने वाला व्यक्ति शरीर के बारे में तथा उसकी कार्य प्रणाली को समझने में दक्ष हो जाता है। व्यायाम करने से व्यक्ति सभी अंगों की कार्य क्षमता को बढ़ाता है या बनाए रखता है, जिससे उसे एक खुशहाल जिंदगी जीने में मदद मिलती है। सेकंड है दैनिक कार्यों में दक्षता। व्यायाम करने से न केवल क्षमता बढ़ती है या बनी रहती है, अपितु इससे आत्मविश्वास, अनुभूति, आरामदायक, निराशा कम होना इत्यादि गुणों का विकास होता है, जिससे व्यक्ति अपने दैनिक कार्यों को करने में दक्ष हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यायाम के कोई छह लाभ लिखो या कोई छह कारण बताओ जिनके लिए व्यायाम करना चाहिए। तो सबसे पहला है बड़ी बीमारियों से बचने के लिए, जैसे हृदय रोग और मधुमेह। दूसरा है व्यक्तित्व को बढ़ाने के लिए, शारीरिक क्षमता को बढ़ाने के लिए, शारीरिक पुष्टि या स्वास्थ्य पुष्टि को बढ़ाने के लिए, समूह व्यवहार, ध्यान व एकाग्रता बढ़ाने के लिए, अच्छी आदतें, अनुशासन, कड़ी मेहनत जैसे गुणों का विकास करने के लिए। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में है आपका प्रश्न, समाज के अंदर व्यक्ति के लंबे समय तक व्यायाम कार्यक्रम में जुड़े रहने से उसकी शरीर क्रियात्मक, मनोवैज्ञानिक पहलू व सामाजिक विकास में सहायता मिलती है। इस उत्तर की पुष्टि कीजिए। तो इसका आंसर होगा, व्यायाम में भाग लेने से कोई भी व्यक्ति अपने दैनिक कार्यों को कुशलता व सरलता के साथ कर सकता है तथा अपनी शारीरिक क्षमता व सुयोग्यता को बनाए रख सकता है। शारीरिक क्रियात्मक लाभ हो जाते हैं आपके हृदय वाहिका तंत्र संबंधित लाभ। तो स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ जाता है, रक्त वाहिकाओं की लचक बढ़ जाती है, रक्त दबाव सामान्य रहता है, कार्डियक आउटपुट बढ़ जाता है, हृदय दर प्रति मिनट कम हो जाती है। सेकेंड है श्वसन तंत्र संबंधी लाभ। मिनट आयतन तथा टाइडल आयतन बढ़ जाता है, श्वसन दर प्रति मिनट कम हो जाती है, वाइटल क्षमता तथा फेफड़ों की कुल वायुधारिता क्षमता बढ़ जाती है। तीसरा, मांसपेशीय तंत्र संबंधी लाभ। तो मांसपेशियों के आकार में वृद्धि हो जाती है, मांसपेशियां मजबूत हो जाती हैं, मांसपेशियों की भंडारित करने की क्षमता बढ़ जाती है और मांसपेशी टोन बढ़ा रहता है। सेकंड है आपका मनोवैज्ञानिक लाभ। तो दबाव तथा चिंता के स्तर में कमी आती है, व्यक्तित्व के सभी पक्षों में सुधार होता है, बुद्धि तथा स्मरण शक्ति का विकास होता है, मनोरंजन मिलता है और समूह व्यवहार में भी सुधार आता है।
तीसरा है स्वास्थ्य तथा पुष्टि संबंधी लाभ। तो बीमारियों से बचने में सहायता प्रदान होती है, जैसे मधुमेह और हृदय रोग। शारीरिक पुष्टि के सभी अंगों को बढ़ाने में मदद करता है, जैसे सहनशीलता, गति, शक्ति इत्यादि। स्वास्थ्य संबंधी पुष्टि के अंगों को बढ़ाने में सहायता प्रदान करता है, जैसे शक्ति, हृदय वाहिका, सहनशीलता। चौथा होगा आपका स्वास्थ्य भार को बढ़ाने में सहायता प्रदान करता है। अब है व्यायाम पर कुछ अभ्यास प्रश्न। पहला है व्यायाम करने के तीन कारण बताइए। दूसरा है व्यायाम अनुपालन को परिभाषित कीजिए और किन्हीं दो शरीर के क्रियात्मक लाभों को लिखिए। तीसरा, व्यायाम के किन्हीं तीन मनोवैज्ञानिक व शरीर क्रियात्मक लाभों को लिखिए। चौथा अभ्यास पर प्रश्न है आपका, व्यायाम अनुपालन को परिभाषित कीजिए। व्यायाम द्वारा होने वाले किन्हीं चार स्वास्थ्य संबंधी लाभों को लिखिए। तो ये थे आपके चार अभ्यास प्रश्न व्यायाम पर। अब आ जाते हैं अपने 7.4 पॉइंट पर, जो है व्यायाम पालन को बढ़ाने की रणनीतियाँ। तो व्यायाम पालन को बढ़ाने की रणनीतियाँ वह तरीका व वह विधि हैं जिनके उपयोग से व्यक्ति के व्यायाम कार्यक्रम में भाग लेने की में निरंतरता आती है। तो वो रणनीतियाँ हैं, पहला विचार विमर्श करना, दूसरा बाहरी प्रेरणा, तीसरा उचित वातावरण, पांचवा चौथा उत्साहवर्धन, पांचवा वास्तववादी योजना, छठा व्यायाम कार्यक्रम और चुनौतीपूर्ण तथा दिलचस्प बनाना, सातवां लिख लेते हैं one two three four five six seven सामाजिक समर्थन, आठ उम्र भर के लिए पुष्टि के स्तर को बनाए रखने के लिए आंतरिक प्रेरणा, नौ दूसरों के साथ व्यायाम करना, दस समय और पैसा, और इसके बाद ग्यारह है स्वयं से सकारात्मक संवाद। आ जाते हैं इस पर बेस एमसीक्यू प्रश्न पे। तो पहला प्रश्न है, ऐसी विधियां जिनसे व्यक्ति लगातार व्यायाम कार्यक्रम में भाग लेता है क्या कहलाता है? तो वो उसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रणनीतियाँ। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देख लेते हैं, व्यायाम अनुपालन को बढ़ाने वाली किन्हीं पांच रणनीतियों की व्याख्या कीजिए। तो व्यायाम अनुपालन को बढ़ाने के लिए विभिन्न रणनीतियों का प्रयोग किया जाता है। इनमें से कुछ रणनीतियाँ इस प्रकार हैं, जिसमें पहला आ जाएगा विचार विमर्श करना। तो व्यायाम के लाभ बताकर तथा उसके अंतर्गत विचार विमर्श करके व्यायाम पालन को बढ़ाया जा सकता है। दूसरा, बाहरी प्रेरणा से, यानी कि पुरस्कार देकर, प्रशंसा करके, इनाम देकर भी व्यायाम पालन को बढ़ाया जा सकता है। उचित वातावरण, यानी कि आधुनिक सुविधाएं शामिल करके व्यायाम के वातावरण को और अधिक रुचिकर बनाकर भी व्यायाम पालन को बढ़ाया जा सकता है। चौथा, वास्तववादी योजना, यानी वास्तववादी लक्ष्य जिनको प्राप्त करना ज़्यादा मुश्किल हो, निर्धारित करके व्यायाम पालन को बढ़ाया जा सकता है।
सामाजिक समर्थन यानी परिवार से मिलने वाला, स्कूल से मिलने वाला, समाज के द्वारा मिलने वाला समर्थन भी व्यायाम पालन को बढ़ाता है। दूसरों के साथ व्यायाम करना, किसी भागीदार के साथ व्यायाम करना भी व्यायाम पालन को बढ़ाएगा। सातवां, व्यायाम कार्यक्रम को चुनौतीपूर्ण तथा दिलचस्प बनाना। तो इस तरह से भी अगर हम करें तो भी व्यायाम पालन को बढ़ाने में मदद मिलेगी। आठवां, आंतरिक प्रेरणा यानी कि स्वस्थ रहने के लिए आंतरिक प्रेरणा, अच्छा दिखने के लिए आंतरिक प्रेरणा या बीमारी को ख़त्म करने के लिए या ना होने देने के लिए आंतरिक प्रेरणा भी व्यायाम पालन को बढ़ाने में मदद करती है। समय और पैसा यानी कि पर्याप्त धन अगर हमारे पास है और समय हमारे पास है तो यह भी मदद करेगा व्यायाम पालन में। दोस्तों, हमारा लास्ट पॉइंट आएगा अभी आक्रामकता। तो यह शरीर का मौखिक व्यवहार है जिसका लक्ष्य दूसरों को शारीरिक तथा मनोवैज्ञानिक रूप से नुकसान पहुंचाना होता है। ये तीन प्रकार की होती है, एक शत्रुतापूर्ण आक्रामकता एवं प्रतिक्रियाशील रूप में आक्रामकता, दूसरा बाह्य आक्रामकता और तीसरा मुखर व्यवहार आक्रामकता। तो इन तीनों के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहला शत्रुतापूर्ण आक्रामकता में आएगा जानबूझकर नुकसान पहुंचाना, दूसरों को घायल करना, शारीरिक बल का इस्तेमाल करना। दूसरा जो है बाह्य आक्रामकता में आएगा अनजाने से दूसरों का शरीर घायल करना, उच्चतम लक्ष्य प्रदर्शन की प्राप्ति करना या शारीरिक बल का इस्तेमाल करना। तीसरा आक्रामकता कौन सी है ये वाली, सॉरी हाँ, मुखर व्यवहार आक्रामकता। तो इसके अंदर आ जाएगा शरीर रूप से नुकसान ना पहुंचाना, वैध बलों का इस्तेमाल, नियम नहीं तोड़ना, दूसरों को मनोवैज्ञानिक रूप से नुकसान पहुंचाना, मौखिक बल का इस्तेमाल करना। अब आक्रामकता की निकासी मतलब आक्रामकता निकलती कैसे है, ठीक है, तो कैसे निकलेगी? आक्रामकता ना करने पर शाबाशी दोगे तो आक्रामकता चली जाएगी। दूसरा, उन संकेतों को हटा दो जिससे आक्रामकता पैदा हो। तीसरा, संज्ञानात्मकता क्रियाएं जैसे कि आत्मसुझाव, कल्पनाशीलता तथा अपने आप से अधिक बातें करना। चौथा, तनाव को प्रबंधन करना तथा स्थिरीकरण क्रियाएं। पांचवा, सकारात्मक सुदृष्टिकरण प्रदान करना जब एक खिलाड़ी आक्रामकता पर नियंत्रण करे। छठा, खेल के महत्व पर जोर देना चाहिए, ना कि जीतने पर। यह बताना चाहिए किस प्रकार खिलाड़ी की आक्रामकता किस प्रकार टीम को नीचे की ओर ले जा सकती है। सातवां, जो खिलाड़ी अत्यधिक आक्रामकता दिखाए उसको दंडित किया जाना चाहिए। आठवां, कोच को खुद का व्यवहार भी शांत रखना चाहिए।
आक्रामकता का अर्थ व अवधारणा। तो आक्रामकता शब्द व्यवहार की उस सीमा को दर्शाता है जिसमें व्यक्ति स्वयं को या दूसरों को या किसी वस्तु को शारीरिक व मानसिक रूप से हानि पहुंचाता है। इस प्रकार के व्यवहार का केंद्र दूसरे व्यक्ति को शारीरिक व मानसिक रूप से हानि पहुंचा देता है। अवधारणा, आक्रामकता की अवधारणा को जानना बहुत आवश्यक है, क्योंकि आक्रामकता के प्रभावी ज्ञान से हम इसके सैद्धांतिक मॉडल पर ठीक से हस्तक्षेप तथा इसकी रोकथाम कर पाएंगे। मनोवैज्ञानिकों ने इसकी अलग-अलग विवेचना की है, जैसे कि वृत्ति का सिद्धांत। इसके अनुसार आक्रामकता जन्मजात भावना है। सामाजिक सिद्धांत के अनुसार यह सीखी जाती है। कुंठा सिद्धांत के अनुसार कुंठा होने के कारण ही आक्रामकता जन्म लेती है। इसके एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस में आपका क्वेश्चन नंबर एक है, ऐसा व्यवहार जो दूसरे व्यक्ति को नुकसान पहुंचाने के लिए किया जाता है आक्रामकता कहलाता है। सेकंड, ऐसा शारीरिक व्यवहार जो जानबूझकर दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए किया जाता है शत्रुतापूर्ण आक्रामकता कहलाता है। अनजाने में की गई आक्रामकता को बाह्य आक्रामकता कहते हैं। चौथा, मुखर आक्रामकता की जाती है किससे? ऑप्शन सी, मुख से। अब है आपका दोस्तों, अब आ जाते हैं आक्रामकता पर आधारित दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पर। तो आपका प्रश्न है, आक्रामकता की परिभाषा एवं अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। खेलों में आक्रामकता के प्रकारों का वर्णन कीजिए। इसका आंसर होगा, कोई भी शारीरिक तथा मौखिक व्यवहार जिसका लक्ष्य दूसरे खिलाड़ी को शारीरिक रूप से अथवा मनोवैज्ञानिक रूप से नुकसान पहुंचाना होता है। अवधारणा क्या है आक्रामकता की? तो आक्रामकता को विभिन्न मनोवैज्ञानिकों के द्वारा अलग-अलग रूप से समझाया गया है। वृत्ति के सिद्धांत में मनोवैज्ञानिकों का मानना है कि यह जन्मजात होती है तथा समय के अनुसार दिखाई देती है, जबकि सामाजिक सिद्धांत में मनोवैज्ञानिकों का मानना है कि यह वातावरण से सीखी जाती है, यानी हम दूसरों को देखकर आक्रामकता को सीखते हैं। जबकि कुंठा सिद्धांत को मानने वाले वैज्ञानिकों का मानना है कि आक्रामकता का जन्म कुंठा होने पर होता है।
शत्रुतापूर्ण आक्रामकता क्या है? कोई भी शारीरिक व्यवहार जिसका एकमात्र लक्ष्य किसी दूसरे खिलाड़ी को शारीरिक रूप से जानबूझकर नुकसान पहुंचाना होता है। उदाहरण के लिए जानबूझकर किसी खिलाड़ी को हॉकी स्टिक से घायल करना शत्रुतापूर्ण आक्रामकता कहलाएगी। सेकंड है बाह्य आक्रामकता क्या है? कोई भी शारीरिक व्यवहार जिससे किसी दूसरे खिलाड़ी को शारीरिक रूप से नुकसान पहुंचता हो, परंतु यह व्यवहार जानबूझकर ना किया गया हो, अपितु उच्चतम प्रदर्शन की प्राप्ति के लिए किया गया हो। उदाहरण के लिए हॉकी स्टिक से अनजाने में किसी दूसरे खिलाड़ी का घायल होना बाह्य आक्रामकता कहलाएगी। तीसरा है मुखर व्यवहार आक्रामकता। तो वह मौखिक व्यवहार जिससे किसी खिलाड़ी को मनोवैज्ञानिक नुकसान पहुंचाया जा सके, मुखर व्यवहार आक्रामकता कहलाता है। मुखर व्यवहार हमेशा नियमों के दायरे में रहकर किया जा सकता है। उदाहरण के लिए क्रिकेट खेलते समय बोली जाने वाली टिप्पणियां इसका प्रमुख उदाहरण है। दोस्तों, इसके बाद आपके कुछ अभ्यास प्रश्न यहाँ पर दिए गए हैं, एमसीक्यू के आंसर आपको दिए गए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे कि सही मिलान करना है तो एंडोमॉर्फी का मिलान होगा गोलमटोल से, मेसोमॉर्फी का मिलान होगा ऑप्शन डी गठीला से, और एक्टोमॉर्फी का होगा ऑप्शन बी पतला से, और अंतर्मुखी का होगा शर्मीला से, ऑप्शन सी। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बहुमुखता का मिलान होगा आपका बातूनी से, सहमतता संबंधी लक्षण जाएंगे सहयोगी, मनोविपुच्छता संबंधी लक्षण आपके जाएंगे भावनात्मक, और स्पष्टता संबंधी जाएंगे आपके आनंददायक व काल्पनिक। ये बाकी के कुछ अभ्यास प्रश्न हैं जिनके आंसर आपको खुद से तलाशने हैं और लिखने हैं। इसमें आपके 3 नंबर वाले और 5 नंबर वाले प्रश्न भी यहाँ पर दिए गए हैं। दोस्तों, ये थी आपकी चैप्टर नंबर 9 पर बेस्ड वीडियो, जिसके अंदर आपके सभी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को इंक्लूड किया गया है और सभी तरह के क्वेश्चंस को इसके अंदर दिया गया है सॉल्यूशंस के साथ, और साथ ही साथ आपको कुछ अभ्यास प्रश्न भी दिए गए हैं। आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और इसके माध्यम से आप मैक्सिमम मार्क्स अपने एग्जाम में अचीव कर पाएंगे। तो दोस्तों, इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए बने रहें examachievement के साथ। अगर आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।